जैसे आप अपने फेसबुक में या फिर फेसबुक मैसेंजर में लॉगिन होने जाते हैं, फिर आपको इस तरीके का एक पॉपअप शो होता है, you can't use this feature right now. यहाँ पे आप कई बार ट्राई कर चुके हैं और आप यहाँ पे बिल्कुल भी लॉगिन नहीं हो पा रहे होंगे अपने फेसबुक मैसेंजर के अंदर या फिर यहाँ पे आप अपनी फेसबुक में, ठीक है। तो आज मैं आपको बताऊंगा इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है। तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए, क्योंकि हमेशा मैं आपके लिए यहाँ पे हेल्पफुल वीडियोस लेके आता रहता हूँ। ये जो प्रॉब्लम आती है मैसेंजर में भी आ सकती है, ये प्रॉब्लम आपकी फेसबुक में भी आ सकती है, ठीक है। तो इसे कैसे ठीक करना है, देखो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके मैसेंजर या फेसबुक में किसी भी प्रॉब्लम आए तो सबसे पहले आप अपने प्ले स्टोर में चले आइए। यहाँ पे आपको अपना फेसबुक सर्च करना है और इसे अपडेट कर लेना है, ठीक है। मैसेंजर में प्रॉब्लम आ रही है तो आप मैसेंजर यहाँ पे सर्च करेंगे, इसे भी आप यहाँ अपडेट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ ओपन लिखा है या अपडेट लिखा होगा, इस पर क्लिक करके कर लीजिए, ठीक है। ओपन लिखा होगा तो अपडेट है आपका फेसबुक या मैसेंजर, ठीक है। अब देखो फिर क्या करना है, यहाँ पे आपको फिर अपना मैसेंजर पे प्रॉब्लम आ रही तो मैसेंजर पे दबा के रखना है, या यहाँ एक आई बटन सा नज़र आएगा, इस पर क्लिक करना है, फोर्स स्टॉप करना है। अब यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा स्टोरेज, इस पर क्लिक करके क्लियर कैच कर दीजिए, क्लियर डाटा मत कीजिए, केवल क्लियर कैच कीजिए। उसके बाद आपको अपनी फेसबुक को दबा के रखना है, सेम वही प्रोसेस है, यहाँ पे आपको वही फॉलोअप करना है जो भी मैंने आपको बताया था, ठीक। ये देखो इस तरीके से। अब यहाँ पे आपको देखो क्या करना है, आपके अपने मैसेंजर एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। जैसे आप वहाँ क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ लॉगिन हो जाएगा, कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी। मुझे भी यही प्रॉब्लम आ रही थी, लेकिन मैंने इसी तरीके से सही कर लिया है, ठीक है। अब देखो फिर भी आपको मैसेंजर में प्रॉब्लम आए या फिर फेसबुक में प्रॉब्लम आए, फिर भी लॉगिन ना हो, तो आपको अपने मैसेंजर को यहाँ से अनइंस्टॉल करना है और यहाँ से आपको अपनी फेसबुक को अनइंस्टॉल करना है। अगर यहाँ पे आपको दोनों में प्रॉब्लम आ रही है तो दोनों अनइंस्टॉल कर दीजिए और फिर से उसे आप डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से जाके, और उस और उसमें आप अपना पासवर्ड और पिन डाल के जो भी सॉरी पासवर्ड और अपना यूज़र नेम यानी कि अपना जो भी आईडी बनाई होगी, ठीक है, बनाते समय मोबाइल नंबर दिया होगा या फिर जीमेल आईडी दी होगी, वो डाल दीजिए और लॉगिन हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। फिर भी आपको कोई समस्या हो तो आप अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन कीजिए, हंड्रेड परसेंट इसी वीडियो में मैंने आपको सॉल्यूशन बता दिया है। जय हिंद।